चाय पत्ती और हींग को मिला के मैं आज आपको इतनी बढ़िया पावरफुल खाद बताने वाली हूँ, जिससे plant की ग्रोथ भी अच्छी होगी, फूल और कलियाँ भी आएंगी और जो कीड़े मकोड़े आपके plant में लगे होंगे वो भी ख़त्म हो जाएंगे। तो इसको कैसे बनाना है, plant में कैसे देना है, कब देना है, कितना देना है, चलिए ये सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं। और इसकी कुछ सावधानियां भी हैं, वो सब भी मैं आपको साथ-साथ बताती रहूँगी। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? Love for Gardening में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो ये जो आप डिबिया देख रहे हैं ये हींग की है। आपको ब्रांड कोई सी भी लेनी है, मतलब मैं यहाँ पे ये नहीं कह रही हूँ कि आपको वही लेना है जो मैं इस समय यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास जो टुकड़ों में आती है, जैसे ये तो हल्का सा पाउडर फॉर्म में होती है, छोटे-छोटे टुकड़ों में भी हींग आती है, तो अगर आप वो लेना चाहते हैं तो उसको भी ले सकते हैं। बस ये है कि उसको घुलने में ज़्यादा टाइम लगता है और ये थोड़ा जल्दी से घुल जाती है। अब चलिए इसके फ़ायदे क्या हैं और इसको यूज़ कैसे करना है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो जो हींग होता है इसकी जो स्मेल होती है काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है। इसकी स्मेल से जो तितलियाँ होती हैं या फिर मधुमक्खी होती है जो हमारे गार्डन में और हमारे Plants की जो फूलों की और फलों की जो डेवलपमेंट होती है उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो ये उनको अट्रैक्ट करती है। इसकी स्मेल से आपके गार्डन में बटरफ्लाइज और जो हनी बी होती हैं वो खूब आएंगी, जो कि गार्डन्स की डेवलपमेंट के लिए, हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है। ये बहुत अच्छा कीटनाशक भी है और मेडिसिन भी है plant के लिए। क्या-क्या जो यूजेस हैं और फ़ायदे हैं वो मैं आगे बताऊंगी। अभी फ़िलहाल हम बात कर लेते हैं कि इसे यूज़ कैसे करना है। तो आप मेरे हाथ में जो स्पून देख रहे होंगे ये छोटा वाला स्पून है, तो हमें सिर्फ आधा चम्मच लेना है इसे और आधा चम्मच हम आधी कटोरी पानी में इसको अच्छे से घोल लेंगे। अगर आपके पास पाउडर फॉर्म में है या फिर आपके पास टुकड़ों में है, दोनों में से कोई भी। तो ये देखिए ये कितना पानी है, आधा कटोरी पानी है ये, और इसमें मैंने आधा छोटा चम्मच हींग लिया है और इसको मिक्स कर लिया है। तो इसको मैं दो तरीके से इस्तेमाल करूंगी, तो वो दोनों तरीके देखिएगा। और ये जो मैंने इतनी हींग ली है ये दोनों के लिए ही पर्याप्त होगी, क्योंकि हींग जल्दी से घुलती नहीं है। तो इसको डाल के आप अच्छे से मिक्स कर दें और मिक्स करने के बाद अब हम इसे कम से कम आधे से एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। अगर आप चाहें तो रात भर के लिए भी इसको भीगने दे सकते हैं। जैसे अगर आप सुबह कोई खाद देना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, रात में आपको हींग इतनी भिगा लेनी है, आधी चम्मच आधे कटोरी पानी में, और उसके बाद इसको रात भर ऐसे ही भीगे रहने देना है। उसके बाद ये जब भीग जाएगी तो बहुत ही अच्छे से घुल जाएगी पानी में, और घुलने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करके अब हम इसको यूज़ कैसे करेंगे चलिए इसके बारे में बात कर लेते हैं।
तो ये देखिए, ये लगभग मैंने इसको एक घंटे के लिए भिगाया था और एक घंटे भीगने के बाद ये काफ़ी अच्छे से घुल गई है। अगर आप चाहें जो थोड़े बहुत बच जाते हैं उनको हाथों से अगर आप थोड़ा सा मैश करेंगे तो वो जो बचा कुचा है वो भी अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और अगर नहीं होता है, थोड़ा रह गया है तो आप उस पोर्शन को हटा भी सकते हैं। फिर अब हमें इसके पानी का यूज़ है, तो अब हम क्या करेंगे, कितना लेना है वो बहुत ध्यान से देखिएगा। क्वांटिटी बहुत ज़्यादा भी नहीं करनी है और बहुत कम भी नहीं करनी है। देखिए Orgenic है तो थोड़ा बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो चलेगा, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा नहीं करना चाहिए, तो क्योंकि किसी भी चीज़ की अति उसे नुकसान ही पहुंचाती है। तो जितना मैं बता रही हूँ आपको सिर्फ उतना ही यूज़ करना है। तो यहाँ पे मैंने एक खाली बर्तन ले लिया है, उसमें मैंने यहाँ पे लगभग एक लीटर नॉर्मल पानी जो टैप का होता है वो यूज़ किया है। इसमें और भी कुछ अलग से नहीं मिला हुआ है। अब हम इसमें कुछ हींग डालेंगे और एक चीज़ और है वो भी मैं डाल के दिखाऊंगी आपको। तो ये पहला तरीका है, दूसरे तरीके के लिए फिर आगे आपको मैं बताऊंगी। तो पहले हम हींग डालेंगे। तो ये देखिए जो घुला हुआ हींग था मैंने वही लिया है। अब क्वांटिटी आप ध्यान रखिएगा, जितनी क्वांटिटी मैं बताऊंगी आपको उतना ही डालना है। तो उसको डालने से पहले फिर से एक बार मैं मिक्स कर रही हूँ, क्योंकि मिक्स करते रहूँगी तो जो नीचे का पोर्शन है वो भी अच्छे से पानी में घुल जाएगा। तो मैं यहाँ पे लगभग चार चम्मच हींग का पानी डालूंगी जो हमने घोल के तैयार किया था। और इसको डालने के बाद अभी एक चीज़ और है उसको भी मैं डालूंगी। तो हींग का पानी डाल दिया है और अब मैं इसमें थोड़ी सी हल्दी डाल रही हूँ। तो ये एक चुटकी हल्दी है, खाली एक चुटकी हल्दी, चार चम्मच हींग का पानी और एक लीटर पानी में हमें ये दोनों चीज़ें मिक्स कर देनी है। मिक्स करने के बाद फिर अब आप इसको plant में दे सकते हैं। इसको plant में देने से पहले कुछ चीज़ों का ध्यान रखें। सबसे पहली बात तो है कि ये बहुत ही अच्छा कीटनाशक है। तो अगर आपके plant की मिट्टी में कीड़े हैं, कुछ कीड़े ऐसे भी होते हैं जो जड़ों को खाते हैं, कभी-कभी दीमक भी लग जाती है, और कुछ ऐसे कीड़े होते हैं जो मिट्टी के अंदर फंगस क्रिएट कर देते हैं, तो ये हींग उन सभी चीज़ों को दूर कर देगा। हींग का पानी plant की ग्रोथ के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। इसका जो खाद बनता है उससे plant की ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी होती है। सबसे जो ज़रूरी सावधानी है वो मैं आपको बता देती हूँ कि जब भी आप इस पानी को plant में दें तो पहले से आपके plant की मिट्टी में पानी होना चाहिए, मिट्टी ड्राई ना हो, ये बहुत ज़रूरी है। थोड़ी सी नमी रहेगी तो जब हम ये हींग का पानी डालेंगे तो ये plant की जड़ों में बहुत अच्छे से पहुँचेगा और जो कीड़े होते हैं जड़ों को खाते हैं या उसमें नुकसान पहुंचाते हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। तो अभी तो हमने उसको ऐसे यूज़ किया था एज ए इंसेक्टिसाइड। अब हम उसको जिस तरीके से यूज़ करेंगे उससे plant को खाद बहुत अच्छी मिलेगी। तो इसके लिए क्या करना है, मैंने यहाँ पे लगभग एक लीटर पानी लिया है। अब इसमें मैं पहले वो हींग का पानी डालूंगी जो हमने भिगा के रखा हुआ था। तो देखिए, वहाँ पे जब हमने इंसेक्टिसाइड यूज़ किया था तो वहाँ पे मैंने चार चम्मच हींग का पानी लिया था और अब यहाँ पे एक लीटर पानी में मैं दस चम्मच हींग का पानी डालने वाली हूँ। चम्मच वही है, छोटा चम्मच है, इसका ज़रूर ध्यान रखिएगा, बड़ा चम्मच हमें यूज़ नहीं करना है, नहीं तो क्वांटिटी ज़्यादा हो जाएगी। तो मैंने दस चम्मच हींग का पानी लिया है और उसके बाद अब मैं इसमें चाय पत्ती का वेस्ट ऐड करने वाली हूँ। चाय पत्ती का वेस्ट मतलब वो चाय पत्ती जो हम चाय बनाने के बाद और उसको फेंक देते हैं, उसी को मैंने अच्छे से धुल लिया, धुलने के बाद सुखा लिया और अब मैं उसका यूज़ करने जा रही हूँ। तो ये लगभग एक मुट्ठी चाय पत्ती थी जो मैंने पानी में ऐड कर दी है। और अब इसे हम एक हफ्ते के लिए ढक के किसी शेडी एरिया में रख देंगे। एयर टाइट पैक नहीं करना है और शेडी एरिया में रखना है, सिर्फ इसे ढक देना है ऐसी जगह जहाँ पे कोई इसे गिराए ना और बहुत तेज़ धूप ना आती हो। तो कोई कॉर्नर वाली जगह जो होती है वो बेस्ट होती है। ढकने के बाद अब हम इसको यूज़ कैसे करेंगे इसके बारे में बात करते हैं। तो मैंने पहले से ही चाय पत्ती का पानी इस तरीके से हींग डाल के भिगा रखा था और अब एक हफ्ते बाद इसको यूज़ कैसे करना है चलिए इसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लगभग दो लीटर पानी लिया है। एक लीटर पानी में मैंने चाय पत्ती और हींग मिक्स की थी। उसके बाद अब दो लीटर पानी को हमें लेना है और उसको यूज़ करने से पहले हमें इस पानी को छान ज़रूर लेना है, क्योंकि हमें चाय पत्ती नहीं चाहिए, हमें सिर्फ उसका पानी चाहिए। तो चाय पत्ती और हींग का जो पानी है उसको छान लें। छानने के बाद दो लीटर पानी में एक लीटर ये पानी मिक्स करके हम खाद बनाएंगे। इसको कितने दिन पे देना है, कब देना है, कैसे देना है, उसके बारे में भी मैं बात करूंगी, तो वीडियो में बने रहिएगा मेरे साथ। तो ये देखिए, अब मैंने इसे मिक्स कर लिया है और अब ये बहुत ही बढ़िया खाद बनके तैयार हुई है। plant की ग्रोथ भी बहुत अच्छी होगी, plant में फ्लू फ्लावरिंग या फ्रूटिंग की प्रॉब्लम चल रही होगी तो वो भी बहुत अच्छी होगी। और हमारे Plants में जो अगर कोई जैसे होता है ना कभी-कभी ग्रोथ अचानक रुक जाती है, पत्ते पीले पड़ने लगते हैं, उसकी भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और इसे भी हमें तभी देना है जब हमारे plant में ऑलरेडी पानी थोड़ा बहुत हो। जैसे अगर आपने सुबह पानी plant को दिया है तो आप शाम को ये वाली खाद दे दीजिए, या फिर अगर आपने शाम को पानी दिया है तो आप सुबह सुबह छः बजे के आसपास ये वाली खाद का पानी दे दीजिए। आपको तेज़ धूप में ये पानी नहीं देना है और महीने में एक बार आप ये वाली खाद अपने plant को दे सकते हैं। सारी डिटेल, सारी जानकारी बता दी है। इसके बाद भी अगर कोई क्वेश्चन कंफ्यूजन होगा तो आप कमेंट करिएगा, मैं आपके क्वेश्चन का आंसर ज़रूर करूंगी। कैसा लगा मेरा आज का वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और plant से रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में है तो आप कमेंट के थ्रू मुझसे बात कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।